चलिए सो हाय फाइनली काफ़ी दिनों बाद ओके आज अच्छा एक सेकंड स्टार्ट हुआ क्या देख लें। Yes so started so hi everyone आज है हमारा engineering काउंसलिंग का day number five okay and आज हम डिस्कस करने वाले हैं ये सारी की सारी ब्रांचेस ओके सारी ब्रांचेस आज हम डिस्कस करेंगे एंड जो भी चीज़ें मैं बात करूँगा मैं बात करूँगा मेरे पिछले तीन साल के एक्सपीरियंस के बारे में ओके तो मैंने तीन साल हो गए हैं engineering के साथ डील करते करते सो तीनों साल का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है आ, सब कुछ मैं शेयर करूँगा branch wise okay so live session आज काफ़ी डेप्थ में लेकर जाएँगे हम काफ़ी डिटेल कवर करेंगे जॉब्स के बारे में बात करेंगे हमने कई बार देखा है जॉब्स मिलना ना मिलना है ना? न्यू न्यू ब्रांचेस का इंट्रोडक्शन राइट तो पिछले साल काफ़ी न्यू ब्रांचेस इंट्रोड्यूस हुई थी। सो, क्या हो गया था जो न्यू ब्रांचेस इंट्रोड्यूस हुई थी कुछ लोगों ने कह दिया था नया नया ब्रांच है जॉब कौन देगा? तो फिर किसी ने लिया ही नहीं सीट्स तो पिछले साल सीट्स बहुत खाली गई थी ओके बट ऐसा कुछ भी नहीं है। सारी ब्रांचेस के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे in this live class okay चलिए so hi Teerth hi Aditya hi Sarang hi Tejas Ved Aman Atharva Nukul Rutuja Sarang Sneha Speedy Vishal Habib Siddhi hi Siddhi after a long time Nikita चलिए सो हाय एवरीवन स्टार्ट करते हैं आज का session without any further delay चलो। सो बेसिकली बात करते हैं यहाँ पर ब्रांचेस के बारे में ओके सो बात करते हैं ब्रांचेस के बारे में। सो यहाँ पर मैंने ब्रांचेस को बहुत वेज में क्लासीफाई करने का कोशिश किया है। हर एक ब्रांच पे हम यहाँ पर टच करेंगे ओके एंड आपको काफ़ी रियलाइजेशंस होंगी, काफ़ी अच्छे से सब एक्सप्लेनेशंस आपको समझ में आएँगी कि आखिर है क्या ओके क्योंकि काफ़ी लोगों को समझता ही नहीं है ब्रांच लें तो ले कौन सा है ना? तो चलिए अच्छे से एक बार डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले पहले hi everyone hi Aditya Chaitanya Kamlesh allrounder Harsh okay चलिए पहले पहले बात करते हैं हम कंप्यूटर के बारे में ओके किसके बारे में बात करते हैं? बात करते हैं हम कंप्यूटर के बारे में। सो कंप्यूटर बेसिकली होता क्या है ओके सो कंप्यूटर का अगर हम बेसिक सा प्रयास करें तो हमको कंप्यूटर क्या लगता है? बस पीसी को हम कंप्यूटर बोलते हैं राइट है ना? अगर हम एक पीसी देखते हैं पीसी तो हम उसको बोल देते हैं वो कंप्यूटर है बट ऐसा नहीं है ओके कंप्यूटर का जो बाय डिफ़ॉल्ट डेफिनेशन होता है वो होता है एक ऐसा डिवाइस जो ऑपरेशंस करने के लिए काबिल है ओके एक ऐसा डिवाइस जो ऑपरेशंस कर सकता है ओके अगर आपने माइक्रो प्रोसेसर पढ़ा है क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में, आपने देखा होगा कोई भी माइक्रो प्रोसेसर दो प्रकार के ऑपरेशंस कर पाता है अरिथमेटिक ऑपरेशंस कर पाता है एज वेल एज वो कर पाता है लॉजिकल ऑपरेशंस है ना? तो दुनिया का कोई भी डिवाइस जो ऑपरेशंस करने के काबिल है, चाहे वो अर्थमेटिक ऑपरेशंस हो, चाहे वो लॉजिकल ऑपरेशंस हो, उसी को हम कहते हैं कंप्यूटर।
जिसमें वॉच आ गई, घड़ी आ गई डिजिटल, ओके, जिसमें कैलकुलेटर आ गया, जिसमें टीवी आ गया, जिसमें एसी आ गया, जिसमें सारी चीज़ें आ गई, ओके। एसी ऑब्वियसली नहीं बोल सकते हैं, जो डिजिटल चीज़ें होती हैं, ओके, जिसमें कुछ ना कुछ अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशन आपका लगता है, जैसे कैलकुलेटर में लगता है, राइट, है ना, जिस वॉच में लगता है, स्मार्ट वॉच में काफ़ी सारी चीज़ें लग जाती हैं। तो ऐसे सब चीज़ों को हम कहते हैं यहाँ पर कंप्यूटर, ओके। क्या कहते हैं ऐसे सब चीज़ों को? कंप्यूटर कहते हैं। फर्दर मोर अगर कंप्यूटर को मैं डिवाइड करूँ तो कंप्यूटर का डिवीजन हो जाता है दो प्रकार में, ओके। कितने पार्ट्स में डिवीजन हो जाता है? दो प्रकार में डिवीजन हो जाता है। पहला पहला पार्ट हो जाता है सॉफ्टवेयर का पार्ट, ओके, क्योंकि कंप्यूटर को खुद को दिमाग नहीं है, आपको दिमाग देना पड़ता है, ओके। चलिए दूसरा, मैं कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं, मैं सारी कमेंट्स रीड कर रहा हूं, टेंशन मत लो, बट एटलीस्ट हम सेशन को स्टार्ट कर दें, ओके, ये मेरा एम है, ओके। सर 98 परसेंटेज पे कौन सा कॉलेज फॉर सीएससी? अरे नहीं बता सकते भाई पंडित, <laughs> प्रिडिक्शंस नहीं कर सकते ऐसा, वो आ जाए परसेंटाइल फिर बोलना, ओके। चलिए, सो कंप्यूटर बेसिकली दो हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं उसको, सॉफ्टवेयर का हिस्सा एंड दूसरा हिस्सा हार्डवेयर का हिस्सा। बात करें अगर हार्डवेयर के हिस्से के बारे में, सो हार्डवेयर हिस्से में यहाँ पर आ जाता है सारे के सारे आपके फिजिकल कंपोनेंट्स, है ना, सारे के सारे कंपोनेंट्स कैसे आ जाते हैं, यहाँ पर आ जाते हैं फिजिकल कंपोनेंट्स। सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स के बारे में बात करें तो सारा का सारा जो प्रोग्रामिंग का पार्ट हो जाता है वो आ जाता है आपके सॉफ्टवेयर के पार्ट में। एग्जाम्पल तौर पे हमारा जो शरीर है, हमारी जो बॉडी है, ओके, बॉडी क्या है, बॉडी पूरी की पूरी फिजिकल है, राइट, है ना। जो हमारा बॉडी है, बॉडी बॉडी किसमें आ जाता है, बॉडी आ जाता है हमारे फिजिकल में, ओके। बट जो हमारा थॉट प्रोसेस है, जो हमारा दिमाग है, वो सब चीज़ें किसमें लाई करती हैं, वो सब चीज़ें लाई करती हैं सॉफ्टवेयर पार्ट में, जो यानी ब्रेन और माइंड आ जाता है, किसमें आ जाता है, ब्रेन और माइंड हमारा आ जाता है यहाँ पे सॉफ्टवेयर के हिस्से में, ओके। सो उसी तरीके से कंप्यूटर के भी यहाँ पर दो बाइफर्केशन हो जाते हैं। तो ये जो दो बाइफर्केशन है, एक हार्डवेयर का हिस्सा एक सॉफ्टवेयर का हिस्सा, इसी में से ब्रांचेस आपकी अलग अलग करके बनती जाती हैं, ओके। इसी में से क्या करती जाती है, इसी में से आपकी डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की ब्रांचेस आपकी बनती जाती है। तो जो ब्रांच क्लासिफिकेशन होता है वो इस आधार पे होता है कि सॉफ्टवेयर पे कौन सी ब्रांचेस हैं एंड हार्डवेयर के आधार पे हमारी कौन सी ब्रांच है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब बेसिक इंट्रोडक्शन आपको समझ गया, अब एक एक ब्रांच के बारे में यहाँ पर चर्चा करते जाते हैं। सो पहले पहले मैं पकड़ता हूँ ये तीन ब्रांचेस, ओके। Computer Science क्या है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या है। पहले इन तीन ब्रांचेस को अटैक करते हैं और देखते हैं इनके बीच में यहाँ पर क्या लॉजिक हमारा लग जाता है। देखो, बात करें कंप्यूटर अगर हम इंजीनियरिंग के बारे में, ओके, किसके बारे में बात करें, अगर हम बात करें कंप्यूटर इंजीनियरिंग के बारे में, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, ओके। सो अभी अभी मैंने आपको क्या बताया, अभी अभी मैंने आपको बताया कंप्यूटर के अंदर कितने पार्ट्स आ जाते हैं, कंप्यूटर के अंदर दो पार्ट्स आ जाते हैं, सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर, ओके। तो जो स्टूडेंट्स कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच को सिलेक्ट करते हैं, जिसको हम सीई ब्रांच कहते हैं, ओके, तो उसके अंदर दोनों पार्ट्स आपको पढ़ना पड़ता है, हार्डवेयर भी पढ़ना पड़ता है, सॉफ्टवेयर भी पढ़ना पड़ता है। बोलो कंटेंट समझा क्या ब्रांच का?
कम ऑन, कंटेंट समझा क्या? प्रणव, हबीब, स्वराज, बोलिए, come on. Allrounder fan page, Aditya, content समझा क्या? तो सीई ब्रांच जो कंप्यूटर Engineering ब्रांच है उसका कंटेंट क्या है? उसके कंटेंट में दोनों चीजें आ जाती है, हार्डवेयर का पार्ट भी आ जाता है, सॉफ्टवेयर का पार्ट भी आ जाता है, दोनों चीजें साथ में आ जाती हैं यहाँ पे। ओके, दोनों चीजें आपके साथ में आ जाती है। फिर कई यूनिवर्सिटीज, महाराष्ट्र बहुत बड़ा है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, कई यूनिवर्सिटीज में हम ब्रांच देखते हैं जिसका नाम होता है Computer Science engineering. ओके, क्या नाम होता है? Computer Science engineering, जिसको कहा जाता है सी एस ई। ओके, क्या कहा जाता है? उसका जो कोड वर्ड हम यूज करते हैं, कोड वर्ड यहाँ पर उसका कहा जाता है C S E. Again C S E भी सेम है। ओके, संदेश, दिव्या, क्या है? सी एस ई भी आपका सेम है। तो चाहे सीई अगर आपको नजर आ रहा है, चाहे सी एस ई आपको नजर आ रहा है, दोनों के दोनों क्या फोकस करते हैं? दोनों के दोनों फोकस करते हैं हार्डवेयर पार्ट पे और सॉफ्टवेयर पार्ट पे, दोनों का फोकस वहीं पे रहता है। चलिए, तो ये हो गया कंटेंट। ओके, ये मैंने क्या बता दिया? ये मैंने आपको कंटेंट बना दिया। अब मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा जॉब ओरिएंटेड पार्ट। ओके, अब किसके बारे में बात करते हैं? बात करते हैं जॉब ओरिएंटेड पार्ट के बारे में। जॉब ओरिएंटेड पार्ट का बेसिक लॉजिक मेरा पूरा का पूरा सेम रहेगा। इंडिया में हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज बहुत ज़्यादा कम है, या मैं अगर बेहतर वे में कहूँ तो नहीं है। ओके, बहुत ज़्यादा कम है या तो मैं कहूँ नहीं है। ओके <laughs> ठीक है, प्रैक्टिकल बातें करनी है, अच्छी अच्छी बातें नहीं करनी है मुझे, प्रैक्टिकल बातें करनी है। तो अगर आप कंप्यूटर engineering करते हो तो आपको हार्डवेयर का नॉलेज तो हो जाता है। ओके, हार्डवेयर का नॉलेज पूरा मिल जाएगा, बट मैं आपको बता दूं जो जॉब्स होती हैं, जॉब्स हार्डवेयर के नॉलेज के बेसिस पे नहीं होती हैं। ओके, आ रहा है क्या लॉजिक समझ में? तो आप पढ़ोगे दोनों, हार्डवेयर भी पढ़ोगे सॉफ्टवेयर भी पढ़ोगे, बट इंडिया में जो ट्रेंड है जॉब्स का, तो जॉब्स हार्डवेयर के बेसिस पे इंडिया में मिलती नहीं है, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें बाहर से मैन्युफैक्चरिंग होती हैं। अभी मोबाइल फ़ोन है हमारे हाथ में, लिखा रहता है उस पर made in India, okay, made in way, made with proud in India. हाँ, वो इंडिया में बना है, बट उसकी जो इंटरनल चिप्स हैं, जो हार्डवेयर का पार्ट है, सब बाहर से आया है। <laughs> ओके, सारा का सारा पार्ट कहाँ से आता है? सारा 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 का सारा पार्ट बाहर से आता है। तो हार्डवेयर के बेसिस पे तो जॉब कभी मिलता ही नहीं है। सो बेसिकली यहाँ पर फोकस पूरा का पूरा आ जाता है, सॉफ्टवेयर पे ही फोकस आ जाता है। Okay, so this is the one aspect. Okay, ये क्या हो जाता है? ये वन एस्पेक्ट हो जाता है। सो I hope आपको यहाँ पे कंप्यूटर engineering क्या है, ओके, और जो दूसरा Computer Science engineering क्या है, दोनों समझ गया। दोनों चीजें एक ही है, अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग नाम आपको नजर आ जाएगा, कंफ्यूज होने की कोई जरूरत यहाँ पे नहीं है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे Computer Science के बारे में। सीओईपी ड्रीम, सारी ब्रांचेस डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लो। ओके, चलिए बात करते हैं Computer Science के बारे में। अब Computer Science है ना, तो ये ब्रांच ऐसी है जिसमें हार्डवेयर का पार्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता है। ओके, Computer Science branch कैसी है? Computer Science branch में सिर्फ और सिर्फ फोकस होता है प्रोग्राम्स पे, सिर्फ और सिर्फ फोकस होता है एल्गोरिदम्स पे। ओके, यहाँ पर आपका हार्डवेयर का पार्ट एग्जिस्ट नहीं करता है। ओके, सो बेसिकली यहाँ पर आपका जो हार्डवेयर का पार्ट है, जो एक्स्ट्रा पढ़ाई थी, वो यहाँ पर एग्जिस्ट करती ही नहीं है। ओके, सो Computer Science में सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम, सिर्फ और सिर्फ एल्गोरिदम्स। एग्जाम्पल तौर पे मैंने कंप्यूटर स्टार्ट किया तो स्टार्ट करने पे क्या आना चाहिए, है ना? आपको नहीं पता हो तो मैं बता दूं, कंप्यूटर को दिमाग देना पड़ता है पहले स्टार्ट करने से पहले। तो जब भी आप कंप्यूटर स्टार्ट करो, देखो कई कंप्यूटर्स पे ऐसा कुछ कोड वोड लिख के आते हैं, ओके, है ना, काली स्क्रीन आती है, ऐसा वो ढूंढता है, बायोस सिस्टम ऐसे वर्ड लिखे रहते हैं, बायोस ढूंढता है। तो बेसिकली कंप्यूटर शुरू होते ही क्या ढूंढता है, शुरू होते ही अपना दिमाग ढूंढता है, यानी कि वो ढूंढता है ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ स्टोर्ड है। ओके, जो लोग पीसी पे बार बार फॉर्मेट मारते हैं तो उन लोगों को पता है, ओके, वो लोग कभी भी सी ड्राइव में कुछ सेव नहीं करते क्योंकि वहां पे ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है, तो कुछ भी फॉर्मेट मारना होता है तो सी ड्राइव का डेटा उड़ जाता है। सो कंप्यूटर जब स्टार्ट होता है तो वो ढूंढता है उसका ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ है। ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर हमारा सारा डेटा सेव होता है, हमारे सारे प्रोग्राम सेव होते हैं, हमारे सारे सॉफ्टवेयर सेव होते हैं। तो Computer Science में सारा का सारा प्रोसेस वही रहता है, प्रोग्राम्स लिखना, ओके, कि पता कैसे चले मुझे करना क्या है, मुझे काम क्या कराना है, मुझे जो इनपुट लेना है, जो इनपुट मुझे दिया गया है उसको कैसे मैं कुछ प्रोग्राम वर्क करके आउटपुट के फॉर्म में दे दूं। ओके, सो ये पूरा वर्क किसमें होता है, पूरा वर्क होता है Computer Science में। तो यहाँ पर सारे के सारे आपके प्रोग्राम्स चलते हैं, सारे के सारे यहाँ पर एल्गोरिदम्स चलते हैं। ओके, ठीक है, सो बेसिकली ये दोनों चीजें आपकी हो जाती हैं Computer Science में। तो I hope आपको Computer Science समझ गया। सॉफ्टवेयर का पार्ट तीनों में है, चाहे कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो, चाहे Computer Science engineering हो, चाहे यहाँ पर आपका Computer Science हो, सॉफ्टवेयर का पार्ट तीनों में है, तीनों में। एंड जो मैंने आपको बता दिया जॉब वाला पार्ट, सो जॉब वाला पार्ट तो सॉफ्टवेयर के बेसिस पे ही मिलता है। तो हार्डवेयर में आपको इंटरेस्ट है, आप ले सकते हो हार्डवेयर, ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है, बट वो जॉब नहीं मिलता उसके बेसिस पे। तो ये जॉब्स का जस्ट मैं आपको दिमाग में डालते जा रहा हूँ क्योंकि कुछ कुछ ब्रांचेस इंजीनियरिंग की डेड हैं, ओके, मर चुकी हैं ब्रांचेस, उनके बेसिस पे जॉब मिलता ही नहीं है। ओके, ये सब चीज़ें आपने सुनी होगी ना कि जॉब नहीं है इंजीनियर्स को, तो वो भी मुझे अवेयरनेस साइड बाय साइड फैलाते जाना है। चलिए, I hope Computer Science आपको समझ गया। ओके, चलिए, यश कह रहा है sir if we get CSE it is compulsory to do hardware part. Yes yes, तुम्हारा सिलेबस ही हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर रहेगा ना, हार्डवेयर के अलग सब्जेक्ट्स होंगे तो सब्जेक्ट्स तो वो करने ही पड़ेंगे ना। ओके, चलिए, सो बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं यहाँ पे IT के बारे में। ओके, किसके बारे में बात करते हैं, थोड़ा सा हम बात करते हैं यहाँ पर IT ब्रांच के बारे में। जस्ट अ सेकंड, मेरी कमेंट्स बहुत ज़्यादा लैग हो रही है, मैं दूसरे मोबाइल से ट्राई करूँ।
बात करते हैं IT के बारे में। सो IT का नाम में ही आपको समझ में आ रहा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। ओके, क्या समझ में आ रहा है? नाम से ही समझ में आ रहा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब मैं आपको बताता हूँ स्टूडेंट्स IT लेते कौन से हैं। ओके, सो कौन कौन से स्टूडेंट्स यहाँ पे IT लेते हैं? जिन लोगों को मार्क्स थोड़ा सा कम आता है। ओके, आप लोगों को एंड में पहुंचना उधर ही है। ओके, CS वाले भी लोग भी उधर ही पहुंचते हैं, ये एंड गोल है। अभी ये वाला डायग्राम याद रखना। ओके, एंड गोल ये है, आपकी मंजिल ये है, जो भी इंजीनियर बनता है उसकी मंजिल ये है। अगर CS से यहाँ पे पहुंच जाते हो तो ठीक है, नहीं तो IT वाले लोग भी वहीं पे पहुंचते हैं। IT बोलो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का मतलब क्या हो गया? टेक्नोलॉजी का मतलब अगेन हो गया पूरा सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पर भी सारी आपको सॉफ्टवेयर वाली चीजें ही करनी पड़ती हैं। ओके, सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो बेसिकली अगर मैं आपको फॉर्म्स बता दूं, स्टूडेंट्स फॉर्म्स किस आधार पे बढ़ते हैं, किस बेसिस पे बढ़ते हैं, तो समझो आपको कोई कॉलेज चाहिए, समझो आपको टी सेक कॉलेज चाहिए। ओके, टी सेक कॉलेज चाहिए, तो जो आपका कैप राउंड वन का फॉर्म होता है उसको कैसे फॉर्म फिलिंग करते हैं? आप लिखोगे वहां पे टी सेक सी एस का, ओके, फिर आप लिखोगे टी सेक में IT. ओके, सो चाहे टी सेक में सी एस मिले, चाहे टी सेक में IT मिले, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। ओके, एग्जाम्पल तौर पे मैं आपको बात बताता हूँ। मेरे फ्रेंड था, एक फ्रेंड का नाम है योगेश। ओके, सो योगेश ने क्या किया, योगेश ने यहाँ पर IT किया। ओके, एंड मेरा दूसरा फ्रेंड है यहाँ पे आ, समझो तरुण। ओके, सो तरुण ने क्या किया, तरुण ने सी एस किया। ओके, सो तरुण ने सी एस किया, उसका MHTCET में ज़्यादा मार्क्स आया, उसने उसी कॉलेज से सी एस किया। ओके, विवेकानंद कॉलेज जिसको वेसिट कहा जाता है, वेसिट कॉलेज से तरुण ने सी एस किया, योगेश ने यहाँ पर IT किया। चार साल बाद दोनों एक ही कंपनी में, दोनों एक ही प्रोजेक्ट पे साथ में काम कर रहे हैं। <laughs> ओके, सो CS और IT में भी अगर देखा जाए तो बेसिकली ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। बात वही थी, CS वालों को यहाँ पर ज़्यादा पढ़ना पड़ता है और IT वालों का थोड़ा सा लेवल कम होता है, हल्का सा। ओके, क्योंकि उनके सब्जेक्ट्स थोड़े से अलग होते हैं। अगर आपको IT के सब्जेक्ट्स के बारे में थोड़ा नॉलेज चाहिए, ऑब्वियसली सब्जेक्ट्स अभी मैं बता दूंगा, कुछ फर्क नहीं, मतलब समझेगा नहीं सब्जेक्ट्स, इस वजह से मैं नहीं बता रहा हूँ। बट अगर IT के आपको सब्जेक्ट्स बता दूं तो सब्जेक्ट्स यहाँ पे हो जाते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट। ओके, कैसे आपको डेटास को मैनेज करना है। ओके, सो डेटाबेस मैनेजमेंट मतलब वही, यहाँ पर इंफॉर्मेशन वर्ड है ना, पहला वर्ड क्या है IT में, पहला वर्ड है इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन वाली चीजों से भी डील करना पड़ सकता है। सो डेटाबेस मैनेजमेंट, यहाँ पर दूसरा आ जाता है computer networks. Okay, computer networks मतलब वही कैसे आप टेक्नोलॉजीज को कनेक्ट कर सकते हो, सो ये दूसरा सब्जेक्ट हो जाता है। तीसरा सब्जेक्ट हो जाता है वेब टेक्नोलॉजी, चौथा सब्जेक्ट हो जाता है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। ओके, तो ये जो चौथा सब्जेक्ट है उसकी वजह से ही IT जिंदा है और CS के बराबर ही कंपेरिजन मिलता है। तो CS और IT में कुछ भी एज सच मेजर डिफरेंस फ्यूचर में नहीं पड़ता है। पढ़ाई में थोड़ा बहुत तीन चार साल निकल जाते हैं, फ्यूचर में तो यही डेटाबेस सब्जेक्ट है, कंप्यूटर नेटवर्क सब्जेक्ट है, वेब टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट है, but again important subject software engineering हो जाता है। तो CS और IT का जो प्लेसमेंट होता है, एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर कोई कंपनी बैठी है तो वो ऐसा नहीं बोलेगी कि अंदर सिर्फ CS के लोग आए, अंदर सिर्फ IT के लोग हैं, दोनों एक ही जगह जाते हैं, सो एंड गोल आपका मैच हो जाता है। तो कभी भी याद रखना, CS मिल रहा है तो ठीक, IT मिल रहा है अच्छे कॉलेज में तो भी ठीक, मंजिल वही पहुंचेगी। पिछला वीडियो जो डे नंबर फोर था हमारा काउंसलिंग का, अगर आपने देखा है तो मैंने वही बताया था, डस कॉलेज मैटर बताया था ना, उसमें एंड गोल आपका वहीं पे पहुंचता है, ठीक है। चलिए, अच्छा संजय कह रहे हैं कुछ लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, लाइक कर दो, thank you so much Sanjay. College versus branch सब बनेगा, पूरा ये काउंसलिंग बहुत दिन चलने वाला है आपका, टेंशन मत लो। चलिए बढ़ता हूँ आगे की तरफ, बात करते हैं थोड़ी सी न्यू ब्रांचेस के बारे में। सो पिछले साल ये सब ब्रांचेस इंट्रोड्यूस की गई थी, ओके। पहले के ज़माने में ये सब ब्रांचेस नहीं होती थी, बट पिछले साल ये सारी ब्रांचेस यहाँ पर एनरोल की गई थी। बट प्रॉब्लम क्या हो गई, प्रॉब्लम हो गई अवेयरनेस का। ओके, मैंने Telegram Group में कुछ दिन पहले एक ऑडियो मैसेज डाला था कि लास्ट ईयर दो स्कैम हो गए थे स्टूडेंट्स के साथ, जिसमें से पहला पहला स्कैम मैं आपको आज यहाँ पे समझाता हूँ। तो बेसिकली क्या हो गया था, कुछ यूट्यूबर्स ने वीडियो बना दिया कि नया नया ब्रांच है, उन्होंने अपना प्रिडिक्शन दिया, जैसे हर कोई अपना प्रिडिक्शन देता है, नया नया ब्रांच है, नौकरी कौन देगा, ओके, ऐसा करके वीडियो बना दिया। एंड वीडियोस अच्छा खासा चल गई, सीट्स खाली पड़ गई, ओके, किसी ने एडमिशन ही नहीं लिया, जो कि बहुत गलत बात हो गई। आइए समझाने का प्रयास करता हूँ ये जो पांच न्यूली इंट्रोड्यूस ब्रांच है, इनका, इन सब का लॉजिक कैसा है। चलिए बात करते हैं, सर प्लीज़ माइनर डिग्री के बारे में बताओ। अरे पहला ये तो समझ लो। <laughs> चलिए sir BTech computer science and engineering कैसा है? अरे sir MHTCET re exam के बारे में, MHTCET re exam Telegram group में उस दिन रात के पौने एक बजे सारे ऑडियोज डाले हैं, एक बार सुन लो, और एक वीडियो भी है मेरी पिछले हफ्ते डाली है, एक बार देख लो, वही सब चीज़ें हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे Artificial Intelligence के बारे में। चलिए Artificial Intelligence AI, अब मुझे नहीं लगता है मुझे ये समझाने की भी ज़रूरत है, राइट, है ना। Artificial Intelligence मुझे समझाने की भी ज़रूरत नहीं है। सो Artificial Intelligence क्या होता है? Artificial Intelligence, Artificial Intelligence मतलब वही जो आप पिक्चर्स में देखते हो, जो रोबोट बनते हैं, राइट, जो Artificial Intelligence AI कहा जाता है। एग्जाम्पल तौर पे मेरा एक स्टूडेंट है चिन्मय, ओके, सो उसको मैं डेली तीन बजे ईमेल भेजता हूँ, फिक्स है, तीन बजे उसको मेरे तरफ से ईमेल जाता ही जाता है, ओके। सो एक दिन मैंने ईमेल नहीं भेजा, ओके, सो एक दिन मैंने ईमेल नहीं भेजा तो मुझे सिरी का मैसेज आया, ओके, सिरी का मैसेज आया, भाई आप कैसे भूल गए हो आज ईमेल डालना, सजेशन में खुद ही ईमेल टाइप था, ओके, कि आपको ईमेल भेजना है। मैंने बोला अरे बाप रे, <laughs> ये तो पूरा नज़र है इसका मेरे पे। <laughs> तो बेसिकली यही होता है Artificial Intelligence, आपको पता है, चीज़ों को देख देख के, देख देख के, देख देख के एंड स्टिमुलेट करना, ओके। क्या करना है यहाँ पे, चीज़ों को देख देख के क्या करना, स्टिमुलेट करना। Artificial Intelligence based, yes, comments में यहाँ पर प्रोडक्ट भी बता रहे हैं कुछ लोग, चिट्ठी the robot, Alexa, yes yes yes, जो भी चीज़ें, मतलब वही Artificial Intelligence के बारे में मैं तो बात नहीं करूंगा, मतलब वही एल्गोरिदम्स ऑलरेडी लिखे हुए हैं, ओके, उसके बेसिस पे हमको कोई चीज़ काम करानी है। तो अभी बात ये है यहाँ पे सर Artificial Intelligence तो ठीक है, अपन हमको ज़्यादा पता है, हम engineering करने वाले हमको ज़्यादा पता है, मशीन लर्निंग और उसमें फ़र्क क्या है, है ना।
मशीन लर्निंग और इसमें फ़र्क क्या है? Okay sir is there any difference between C S C and C S? अरे अभी अभी बताया सब, ऐसा मत करो। ओके, मशीन लर्निंग और इसमें फ़र्क क्या है, तो आइए समझाने का प्रयास करता हूँ। Artificial Intelligence एक डोमेन है। ओके, Artificial Intelligence क्या है? पूरा का पूरा डोमेन है जिसके अंदर मशीन लर्निंग आपका लाई करता है। ओके, जिसके अंदर क्या करता है? जिसके अंदर मशीन लर्निंग आपका एमएल आपका यहाँ पर लाई करता है। ओके, सो Artificial Intelligence एक बड़ा डोमेन है जिसके अंदर मशीन लर्निंग लाई करता है। मशीन लर्निंग बोलो, अगेन नाम से ही समझ में आ जाएगा आपको मशीन लर्निंग। जैसे अभी टेस्ला का कॉन्सेप्ट यहाँ पर फेमस हो रहा है इंडिया में, टेस्ला कार्स। टेस्ला कार्स क्या है? टेस्ला कार्स बेसिकली है यहाँ पे सेल्फ ड्रिवन कार्स, राइट, है ना। टेस्ला कार्स क्या है? टेस्ला कार्स है सेल्फ ड्रिवन कार्स। ये सेल्फ ड्रिवन कार है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ये चीजें खुद से सीखती हैं। मतलब यहाँ पर ऐसे एल्गोरिदम्स लिखे जाते हैं, ऐसे प्रोग्रामिंग लिखे जाते हैं जिससे मशीन लर्निंग होती है, कुछ प्रोसेस होता है। जैसे अगर आपने सी प्रोग्रामिंग पढ़ा है थोड़ा बहुत अगर इलेवन ट्वेल्थ में, तो आपको पता है लूप्स बनाए जाते हैं, राइट। लूप्स को कहा जाता है येस और नो लूप, है ना, इफ और एल्स लूप, ऐसे बहुत सारे प्रकार के लूप होते हैं। सो बेसिकली सेल्फ लर्निंग या मशीन लर्निंग प्रोसेस में क्या होता है, मशीन कोई चीज़ करती है, उसको रियलाइज होता है आउटपुट नहीं मिला यहाँ से, फिर वो नेक्स्ट टाइम उसको याद रहता है कि ये नहीं करना है, तो फिर वो अलग सेट ऑफ एल्गोरिदम्स को फॉलो करना स्टार्ट करती है। एग्जाम्पल तौर पे मैंने चार एल्गोरिदम लिख के रखे हैं कि केस नंबर वन हो तो ऑटोमेटिकली मेरी कार इस तरफ चली जाए सेकंड सेट ऑफ एल्गोरिदम पे, केस नंबर टू हो तो मेरी car third set of algorithm पे चली जाए। तो बेसिकली मशीन के पास मेमोरी रहती है। ओके, क्या रहती है? मेमोरी रहती है, जिससे उसको पता चलता है क्या करना है क्या नहीं करना है। ओके, सो बेसिकली ये हो जाता है आपका यहाँ पे मशीन लर्निंग के ऊपर कॉन्सेप्ट। सो मशीन लर्निंग लाई करता है आपका एआई के अंदर। और अगर मैं आपको दोनों के बीच का डिफरेंस बताऊं तो डिफरेंस तो मैंने बता दिया। Artificial Intelligence एक डोमेन है जिसमें डाइवर्सिटी बहुत है, मशीन लर्निंग में फोकस होता है सिर्फ मशीन के ऊपर। तो ये जो दोनों ब्रांचेस हैं, ओके, दोनों ब्रांचेस में सब्जेक्ट्स कौन से लगते हैं? दोनों ब्रांचेस में सब्जेक्ट्स आपके लग जाते हैं यहाँ पे कैलकुलस, ओके, कैलकुलस सब्जेक्ट लग जाता है, दूसरा सब्जेक्ट लग जाता है स्टैटिस्टिक्स एंड तीसरा सब्जेक्ट यहाँ पर लग जाता है आपका अलजेब्रा। ओके, सो ये तीन सब्जेक्ट्स यहाँ पर लग जाते हैं। बट एक चीज बता रहा हूँ, जिन लोगों का मैथ्स बहुत पसंदीदार है वही लोग ये सब्जेक्ट को लें। ओके, जय हिंद Mohit. Okay, is IT better than AI? Habib, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब तुम्हारे इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। बोलो क्या कहा मैंने, मैथ्स सबका आपका स्ट्रांग होना चाहिए। देखो जब engineering शुरू होता है तो सब लोगों को क्या रहता है, सब लोगों को रहता है कोडिंग करना है, कोडिंग करना है, बरोबर। I love to code, पहला ही टी शर्ट खरीद के आ जाते हैं कि I love to code, okay <laughs> but ऐसा नहीं है। कोडिंग थर्ड स्टेज है भाई तुम्हारा। कोडिंग क्या है? कोडिंग थर्ड स्टेज है। एग्जाम्पल तौर पर एक फेमस एग्जाम्पल देता हूँ। अभी यहाँ पर हम बैठे हैं, ओके, यहाँ पर मैं बैठा हूँ, मुझे क्या करना है, मुझे बॉम्बे पहुंचना है। ओके, मुझे क्या करना है, मुझे बॉम्बे पहुंचना है। अगर मुझे बॉम्बे पहुंचना है, मैं गूगल मैप में क्या सर्च करूंगा, मैं गूगल मैप में सर्च करूंगा जहां मुझे पहुंचना है।
एग्जाम्पल तौर पे मुझे पहुंचना है, समझो चौपाटी पहुंचना है, कहाँ पहुंचना है, चौपाटी पहुंचना है। तो जब मैं सर्च करूंगा चौपाटी, बोलो गूगल मैप क्या करेगा, मुझे सबसे लंबा रास्ता दिखाएगा कि सबसे छोटा रास्ता दिखाएगा? बोलिए, कम ऑन। डूड गेमिंग कह रहा है sir best college for 85 to 90 percentile. अरे आज हमारा काउंसलिंग का डे फाइव है, ये 25 दिन चलेगा काउंसलिंग, सब देखते जाओ वीडियोस खाली, ठीक है। क्या लगता है बोलो। सो यहाँ पर गूगल मैप मुझे दिखाएगा सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, राइट, है ना। क्या ढूंढ के बताएगा, ढूंढ के बताएगा सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। मुझे बताइए शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ढूंढने में मैथ्स चाहिए कोडिंग चाहिए? <laughs> कम ऑन बोलिए, मैथ्स चाहिए कोडिंग चाहिए? श्वेता, प्रशांत, क्या चाहिए? सो बेसिकली हमको मैथ्स चाहिए, राइट। आप मैथ्स लगाओगे, मैथमेटिक्स लगाओगे कि क्या यहाँ पे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो सकता है, कौन सा मैथ्स लगाएं, क्या फॉर्मूला लगाएं। तो पहले आपको engineering के कुछ साल तो मैथ्स ही करना पड़ता है। सेम वन में आपका मैथ्स होता है, सेम टू में आपका मैथ्स होता है, सेम थ्री में आपका मैथ्स होता है, सेम फोर में आपका मैथ्स होता है। चार साल, चार सेमेस्टर्स तो प्योर मैथमेटिक्स होता है। इसके अलावा जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट्स के अंदर भी आपको मैथ्स ही करना पड़ता है, क्योंकि आपको मैथ्स में अगर कोई चीज़ करने आ गई फिर आप उसको कोड में लिख सकते हो। एग्जाम्पल तौर पे अगर मुझे फाइंड करना है कि ऑड नंबर्स का जनरल फॉर्मूला क्या है, तो पहले मुझे पता होना चाहिए कि हम लिखते हैं जैसा path difference is equal to two n minus one lambda by two, तो पहले मुझे ये मैथ्स में लिखने आना चाहिए, बरोबर। मैथ्स में आता है फिर मैं उसको कोडिंग में शिफ्ट कर सकता हूँ। सो मैथ्स आपका स्ट्रांग है अगर, तो आप artificial intelligence and machine learning यहाँ पर ले सकते हो। आदित्य पूछ रहा है sir why calculus is not leaving us. अरे <laughs> engineering है ही मैथ्स, ओके। चलिए पहला साल छोड़ के चलिए। सो Artificial Intelligence बता दिया, मशीन लर्निंग बता दिया। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे थोड़ा सा बात करते हैं डेटा साइंस के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? बात करते हैं यहाँ पे डेटा साइंस के बारे में, थोड़ा सा यहाँ पे चर्चा करते हैं। So what is data science? अगर मैं आपको बताऊं सो मेरे हिसाब से जो सबसे ट्रेंड में ट्रेंड ब्रांच अभी चल रही है इन सब में से CS को छोड़ के, CS तो रहेगा ही रहेगा, CS को कोई हटा नहीं सकता है, IT भी रहेगा ही, मतलब ये सब चीज़ें तो रहेंगी ही रहेंगी। बट अब जो सबसे ग्रोइंग ट्रेंड है, मतलब अगर मैं आपको डेरिवेटिव के टर्म्स में बताऊं, आप लोग engineering में जा रहे हो, डेरिवेटिव के टर्म्स में बताऊं तो सबसे ज़्यादा डेरिवेटिव किसका आ रहा है, वो है डेटा साइंस का डेरिवेटिव। ओके, किसका डेरिवेटिव आ रहा है? डेटा साइंस का डेरिवेटिव आ रहा है। डेटा साइंस में मतलब डेटा साइंस जो करता है आजकल उसको डेटा साइंटिस्ट कहते हैं, पता है क्या? <laughs> ओके, मतलब उनको पदवी कौन सा दिया है, उनको पदवी साइंटिस्ट का पदवी दे दिया है। ओके, कि तुम साइंटिस्ट हो। सो बेसिकली डेटा साइंस वालों का जो लेवल है इतना बढ़ गया है कि उनको हम साइंटिस्ट कहते हैं। क्यों? क्योंकि सारा कुछ डेटा ही है, बोलो, है ना। क्या होता है, आपको कोई भी ऐप लॉन्च होता है, ओके, ये मैं अपने बारे में नहीं बता रहा हूँ आपको, जनरल बता रहा हूँ जो दुनिया जैसे चल रही है, चाहे जोमेटो हो, चाहे कोई भी कुछ भी कंपनी हो, कि कोई बड़ी कंपनी का कुछ भी ऐप लॉन्च होता है, या ऐप लॉन्च को छोड़ दो, आप सेल का बात करो कि कोई भी कंपनी का सेल निकलता है, कपड़े वाले सेल निकालते हैं या कुछ भी चीज़ होती है, बोलो पहले पहले आपकी डेटा वहाँ पे मांगते हैं, बरोबर है ना, तुमसे मांगते हैं तुम्हारा डेटा क्या है, वो डेटा जो तुमने डाल दिया वो स्टोर हो जाता है, राइट। फिर वो स्टोर डेटा में से तुम्हारा एज चेक होता है कि कौन से एज का है, फिर देखा जाता है अरे ये एज का है, चलो उसको अटैक करते हैं, फिर आपको अगले दिन से ईमेल्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, फोन्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, बरोबर। इंस्टाग्राम पे कोई ऐड देख लिया, बाप रे बाप फंस गए। <laughs> मैंने इंस्टाग्राम पे एक वाटर बॉटल का ऐड दिखा था, मुझे मस्त लग रही थी पानी की बॉटल, ओके मोटिवेशनल पानी की बॉटल थी, मोटिवेशनल बॉटल में ऐसा लिखा था आठ बजे इतना पानी, सात बजे इतना पानी, मतलब नौ बजे इतना पानी, ऐसा करते करते पानी की बॉटल थी। सिर्फ वो ऐड के ऊपर मैंने एक मिनट बिताया, उन लोगों को डेटा पहुँच गया कि ये बंदा इस बॉटल का ऐड देख रहा है, रोज इंस्टाग्राम खोलता हूँ सुबह सुबह वही ऐड दिखता है। ओके, फील किया है क्या ऐसे? Come on sir, which laptop is for it? करे करेंगे लैपटॉप का बात, चिंता मत करो। देखो जिन लोगों को भी काउंसलिंग और engineering का कुछ भी नॉलेज नहीं है, दोपहर में मेरा एक वीडियो फिक्स है, पच्चीस दिन आएगा वीडियो, पूरा नॉलेज मिल जाएगा, पूरा सीरीज बस देखते रहो, ठीक है। अभी जिस टॉपिक पे है वो खुद बहुत बड़ा है, इस वजह से मैं दूसरे टॉपिक्स नहीं ले रहा हूँ। चलिए, सो बेसिकली क्या हो जाता है यहाँ पर, ऐड आपको वही चीज़ बार बार दिखने जाती है, तो कैसे दिखी वो भी एक डेटा साइंस है। ओके, कैसे दिखी डेटा साइंस है। यूट्यूब पे कुछ सर्च किया, अब यूट्यूब का सर्च सर्च एल्गोरिदम कैसा चलता है, तो सर्च एल्गोरिदम डेटा के हिसाब से ही चलता है। एग्जाम्पल तौर पे कोई वीडियो है MHTCET one shot, okay, so सब लोग ने देखा है वो मेरा video, right. MHTCET physics search करो, मेरा वीडियो आता है, ऐसा चिल्ला रहा हूँ, राइट। सो यूट्यूब वालों ने देखा है कि अरे इसका वीडियो तो बहुत अच्छा है, काफ़ी लोगों ने देखा है, अच्छा वॉच टाइम है, तो उस वजह से MHTCET physics search करो तो आपको वीडियो दिखता है। सो अगेन वो भी डेटा के ऊपर काम करते हैं, डेटा एंड एनालिटिक्स। तो अगर डेटा साइंस का बात करें तो आपको सब्जेक्ट्स हो जाते हैं प्रोबेबिलिटी, बट प्रोबेबिलिटी आपको टेंथ वाला नहीं <laughs> प्रोबेबिलिटी टेंथ में ही अच्छा लगता था, उसके बाद तो स्टेटिस मतलब प्रोबेबिलिटी मतलब वही स्टेटिस्टिक्स हो गया, not probability as such. So यही सब्जेक्ट्स आपको वहाँ पर भी देखने को मिल जाते हैं, linear algebra and again calculus. Okay, चार सब्जेक्ट्स आपके पूरे डोमिनेट करते रहेंगे वहाँ पर। डेटा साइंस बहुत बढ़िया है, ओके, बहुत बढ़िया है आज के टाइम पे। डेटा साइंस करने का दूसरा भी तरीका है, पहले जनरल बीएससी कर दो IT से, उसके बाद एमएससी कर दो डेटा साइंस में, तो भी उतना उतना वैल्यू नहीं होगा, बट स्टिल उतने वैल्यू तक पहुँच तो फॉर श्योर सकते हो। कि चलिए सर, आपने उल्हासनगर का चीज़ वड़ा पाव खाया है क्या बादशाह का? अरे वो बादशाह वाले को मैं पेटेंट दिलवाने का सोच रहा हूँ। <laughs> ओके, आज से नहीं पाँच साल से सोच रहा हूँ बादशाह वाले को पेटेंट मिलना चाहिए, ऐसा वड़ा पाव कहीं है ही नहीं, राइट। चलिए, सो बेसिकली यहाँ पर डेटा साइंस के बारे में हमने थोड़ा सा डिस्कशन कर दिया। तो सारी चीज़ें डेटा का खेल है, अमेजॉन हो, फ्लिपकार्ट हो, सर्च एल्गोरिदम हो, ईमेल आईडी हो, सब चीज़ें डेटा है, राइट।
अभी इंस्टाग्राम को कितने मिलियन या कितने बिलियन यूजर्स का डेटा है ज़रा सोच के देखो। तो ऑब्वियस सी बात है एक जना थोड़ी मैनेज करेगा वो डेटा को। So data management is the future. तो मेरे हिसाब से अगर ये ब्रांच में किसी को जम जाता है तो बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। बात करते हैं साइबर सिक्योरिटी के बारे में। साइबर सिक्योरिटी इन सबसे एकदम अलग हो गया। ओके, साइबर सिक्योरिटी इन सबसे एकदम अलग ब्रांच हो गया, एकदम सबसे अलग है। मतलब साइबर सिक्योरिटी को कंपेयर नहीं कर सकते आप, साइबर सिक्योरिटी एकदम अलग ही ब्रांच हो गया। अब साइबर सिक्योरिटी में क्या होता है, कहीं पर आपने पासवर्ड स्टोर किया है तो वो पासवर्ड को क्लाउड में कैसे सेव रखना है, बरोबर। पासवर्ड को क्या करना है, क्लाउड में कैसे सेव रखना है। एग्जाम्पल तौर पे कई बार हम देखते हैं कि किसी वेबसाइट पे ओके अगर अटैक हो गया तो सारे पासवर्ड्स वहाँ से लीक हो जाते हैं। ओके, मैं कंपनी का नाम नहीं लूँगा, एक कंपनी है एडटेक की जिसका पासवर्ड, जिसके सारे हैक हो गया था, डेटाबेस हैक हो गया था। ओके, क्या हैक हो गया था, डेटाबेस हैक हो गया था। सो डेटाबेस हैक हो जाता है तो उसमें क्या हो जाता है, सारे आईडीज हैक हो जाते हैं, उनके सारे पासवर्ड्स हैक हो जाते हैं। तो साइबर सिक्योरिटी में तो सब चीज़ें आ गया आपका, उसमें इंटरनेट सिक्योरिटी आ गया कि मोबाइल बैंक को कैसे सिक्योर बना सकते हो, आपका क्लाउड सिक्योरिटी जैसे गूगल ड्राइव है उसको कोई उसको कोई कैसे हैक ना करे। ओके, सो बहुत बड़ा ब्रांच है साइबर सिक्योरिटी, यानी कि ethical hacking. But ethical hacking सुनने में अच्छा लगता है, ओके, वो होता सब कुछ पढ़ाई लिखाई वाला काम है। कुछ लोग करते हैं सर इंस्टाग्राम पे एथिकल हैकिंग का कोर्स है, पाँच दिन का कर दूंगा, कुछ नहीं कर पाओगे। ओके, चलिए, वो सब इंट्रोडक्शन होता है, बेसिक्स होते हैं, वो सुनने में अच्छा लगता है, कर तो कुछ भी नहीं पाओगे। ओके, यूट्यूब चैनल हैक कैसे होता है कार्तिक, वो तो सब अलग चीज़ें हैं, वो एक्सट्रीम कोडिंग्स हैं सब। ओके, बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल है वो सब। तो basically cyber security I hope आपको समझ गया, हर सेंस में सिक्योरिटी, चाहे वो इंटरनेट सिक्योरिटी हो, चाहे वो पासवर्ड सिक्योरिटी हो, चाहे वो डेटाबेस सिक्योरिटी हो, चाहे वो वेबसाइट सिक्योरिटी हो। पता है क्या वेबसाइट्स भी हैक होती हैं। ओके, गवर्नमेंट का वेबसाइट सबसे ज़्यादा हैक होता है और पाकिस्तान गवर्नमेंट का वेबसाइट सबसे ज़्यादा maximum number of times hack हो चुका है। ओके, उनका वेबसाइट हैक होकर उधर कुछ भी दिखाते हैं। ओके, कई बार हम देखते हैं टीवी में कि किसी ने टीवी स्क्रीन ही हैक कर दिया। ओके, न्यूयॉर्क टाइम्स पे टीवी चल रहा था, किसी ने हैक करके अपना वीडियो प्ले कर दिया। सो बेसिकली यहाँ पर <clears throat> यही सब चीज़ें हो जाती हैं। ओके, चलिए, सो साइबर सिक्योरिटी आपको नॉलेज मिल गया, तो साइबर सिक्योरिटी एकदम अलग है। उसी तरीके से आईओटी भी एकदम अलग ब्रांच है। आईओटी के बारे में मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरे कोई भी स्टूडेंट आईओटी में नहीं है। बाकी जितनी भी ब्रांचेस बता रहा हूँ मेरे खुद के स्टूडेंट्स वहाँ पे हैं, पिछले तीन साल के जो मैंने जिन जो भी बैचेस मेरी हुई हैं। ओके, पहले ऑफलाइन में था मेरा, तो ऑफलाइन में सब लोग CS IT थे, बट पिछले दो साल के ऑनलाइन स्टूडेंट्स काफ़ी मतलब हैं, बट आईओटी अभी तक आज तक किसी ने नहीं लिया है। आईओटी का मतलब होता है internet of things. Okay, IoT भी एक ब्रांच है। आ, क्या चल रहा है यहाँ पे?
हाँ, सर फार्मेसी पर एक वीडियो बनाओ, जैसा वीडियो अभी हो रहा है वैसा फार्मेसी का वीडियो आएगा इंटरव्यू फॉर्मेट में। प्लीज़ Telegram Group आप ज्वाइन करो, मैंने उसमें सब डिस्क्रिप्शन दे के रखा है। आईओटी का मतलब होता है internet of things. Okay, internet of things का मतलब यहाँ पर ना छोटे छोटे प्रोजेक्ट होते हैं। ओके, क्या करना होता है आपको, छोटे छोटे प्रोजेक्ट करने होते हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग्स बेसिकली यहाँ पर आपको इंटरनेट से सारी चीज़ों को कनेक्ट करना होता है। एग्जाम्पल तौर पे इंटरनेट ऑफ थिंग्स का बेसिकली मतलब क्या हो जाएगा, मतलब हो जाएगा जैसे आ, कहीं पानी भर रहा है, ओके, तो पानी जैसे ही फुल होने वाला हो, कैसे मुझे डिवाइस में अलार्म आ जाए, ओके, जैसे आजकल आ चुका है, मैंने बोला बत्ती जलाओ, ऑन द लाइट्स, ऑन हो जाती है लाइट, है ना। So basically internet internet of things में वो सब चीज़ें कंसिडरेशन में आ जाती हैं जो हमको छोटी छोटी चीज़ें करनी है, छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हमको जैसे करने हैं। ओके, सो आईओटी ब्रांच में तो आपका वही सब चीज़ें कवर हो जाता है। ओके, ऑटोमेशन आप कह सकते हो, अगर मैं एक वर्ड में कंक्लूड करूँ यहाँ पे, automation related but small level पे। स्मॉल लेवल से मेरा मतलब है जैसे अभी मैंने छोटा एग्जांपल दिया, ओके, तो वैसे स्टार्ट ऑब्वियसली कोई भी चीज़ स्मॉल लेवल से होती है, देन वो फर्दर फर्दर यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ते जाती है। Sir E W S versus E B C के बारे में बताओ, एक्सट्रीमली सॉरी, नेक्स्ट अलग से वीडियो आएगी, मैं मिक्स नहीं कर सकता हूँ। ओके, मैं वही बोल रहा हूँ, जो काउंसलिंग सीरीज चालू की है पच्चीस दिन चलने वाला है, डेली देखते रहो, छोटा छोटा वीडियो रहता है। हाँ, अभी ऐसी चीज़ें होंगी तो वो अच्छे से समझाता हूँ, नहीं तो चार छः मिनट का कोई भी मेरा वीडियो रहता है। चलिए, तो यहाँ पर हमारी मेजर मेजर ब्रांचेस हो जाती हैं समाप्त। अब बात करते हैं थोड़ी सी ब्रांचेस जिनका ट्रेंड करीबन करीबन जा चुका है। ओके, किसके बारे में बात करते हैं? बात करते हैं ऐसी ब्रांचेस के बारे में जिनका ट्रेंड करीबन करीबन जा चुका है। सो बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में, बात करते हैं Electronics and Telecommunication के बारे में। तो मैं आपको बता दूं, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इंडिया में एज ऑफ नाउ आपको अच्छा लगे आपको नहीं अच्छा लगे, ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैंने देखा है स्टूडेंट्स को सफ़र करते हुए, तो मैं वही चीज़ शेयर करूंगा। इंडिया में ये सब चीज़ें डेड हो चुकी हैं। ओके, डेड हो चुकी हैं, जॉब्स मिलता ही नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको नौकरी मिलेगा ही नहीं, सीधा बता रहा हूं। ओके, सीधा बता रहा हूं। गूगल पे देखोगे, गूगल तो मस्त बताएगा बड़ी बड़ी बातें कि इतने का पैकेज मिलेगा, उतने का पैकेज मिलेगा, मिलेगा दस लाख लोगों में से एक को मिलेगा, तो आप उसको थोड़ी कंसिडर करोगे कि अरे वाह एक जने को पैकेज मिला है। इलेक्ट्रॉनिक्स डेड हो चुका है पूरा का पूरा। ओके, ठीक है, कुछ भी जॉब नहीं मिलेगा, इनको कहते हैं core. Okay, so core companies यहाँ पर अब खत्म हो चुकी हैं। मैंने बताया ना पहले ही, हार्डवेयर का पार्ट इंडिया में अभी नहीं है। ओके, अब मुझे नहीं बोलना क्योंकि कुछ कमेंट्स आ जाती हैं तुम डरा रहे हो, अरे मैंने देखा है स्टूडेंट्स को, जो मेरे 2019 बैच के स्टूडेंट्स थे उनका हो गया इंजीनियरिंग। ओके, 2019 में मतलब जो मेरे नोन थे पीपल, ओके बैच के नहीं, 2019 के स्टूडेंट से हो गया, 2020 हो गया जॉब नहीं मिला, 2021 हो गया जॉब नहीं मिला, 2022 हो गया उस ब्रांच में जॉब नहीं मिला, जावा सीख के जावा का जॉब मिला।
तो मैंने दो दो ढाई ढाई साल लोगों को देखा है। लिंक्डइन पे इतने मेरे को मैसेज आते हैं, मैं किसी दिन आपको लिंक्डइन लाइव खोल के बताऊंगा, ओके, लाइव लिंक्डइन खोल के बताऊंगा, मैसेजेस आते हैं सर ये engineering किया है कुछ मिल ही नहीं रहा है, टीचिंग में हो कुछ तो बता देना। ओके, मुझे छोड़ दो, लिंक्डइन छोड़ दो, आपके कॉलेज में देखो कितने टीचर्स इंजीनियर हैं। ओके, सो सब टीचर बोलते हैं हम engineering किया था, पैशन से हम पढ़ा रहे हैं, पैशन से 10% लोग engineering से टीचिंग में कन्वर्ट होते हैं। ओके, बाकी जिनको जॉब नहीं मिलता है वो सीधा स्विच हो जाते हैं। तो Electronics and Telecommunication में आपको मज़ा आता है, इलेक्ट्रॉनिक्स में आप ले सकते हो। ओके, आपको मज़ा आता है इलेक्ट्रॉनिक्स में आप ले सकते हो, बट अल्टीमेटली एंड गोल आपका वही होगा, IT कंपनी में ही जॉब लगेगा। ओके, ये बात को ध्यान रखना। एंड जैसे मैंने बताया अभी कुछ देर पहले कि कुछ लोग लास्ट ईयर डर गए थे कि ये नया नया ब्रांचेस है, जॉब क्या लगेगा। देखो मैं आपको जॉब का सीन बताता हूँ कैसे होता है। जॉब का सीन सारी engineering में होता है सॉफ्टवेयर बेस्ड। ओके, ये चीज़ फिक्स्ड है, सारी engineering के ब्रांचेस में सॉफ्टवेयर बेस्ड ही होता है। तो अगर किसी कॉलेज में कंपनी आ रही है, वो बोलेगी हमको engineering वाले स्टूडेंट्स चाहिए, थर्ड ईयर engineering स्टूडेंट्स चाहिए, that's it. कोई कंपनी ऐसा नहीं बोलती है कि मुझे ऑटोमोबाइल नहीं चाहिए, मुझे सिविल engineering नहीं चाहिए, मुझे मैकेनिकल नहीं चाहिए। जो भी कंपनीज आती हैं, ओके, सारी कंपनीज ले लेती हैं, कोई ब्रांच आपसे नहीं पूछता है। तो एग्जाम्पल तौर पे कंपनी आई है, समझो हम बात करते हैं कंपनी का, छोटी कंपनी की बात नहीं करते, सब जो बात करते हैं जेपी मॉर्गन का। ओके, जेपी मॉर्गन एंड को, अगर आपको नहीं पता है जेपी मॉर्गन एंड को ड्रीम कंपनी होती है। जो कंपनीज बहुत ज़्यादा पैकेज देती है उनको कहा जाता है ड्रीम कंपनी। ओके, नहीं पता है तो उसको नोट डाउन कर दो। ओके, सो कभी भी देखने का कौन से कॉलेज में कितना ड्रीम कंपनी आ रहा है। सो बेसिकली ड्रीम कंपनियों में क्या होता है, ड्रीम कंपनीज आपको बुला देती हैं। आ गई ड्रीम का, ड्रीम कंपनी नहीं बोलेगी कि ऑटोमोबाइल वाले नहीं चाहिए, मैकेनिकल वाले नहीं चाहिए, जो आएगा इंटरव्यू में सबका टेस्ट होगा। ओके, पहला पहला स्टेप होता है सबका टेस्ट होता है, टेस्ट पास किया तो ही सेकंड राउंड होगा। एंड टेस्ट क्या होता है, टेस्ट में सारी सॉफ्टवेयर रिलेटेड चीज़ें पूछी जाती हैं, सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रिलेटेड चीज़ पूछी जाती है। ओके, सो बेसिकली यहाँ पर जो भी ब्रांचेस हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स करो, जो करना है, Artificial Intelligence करो, मशीन लर्निंग करो, डेटा साइंस करो, साइबर सिक्योरिटी करो, आईओटी करो, एंड गोल आपका वही रहता है। So this is the main thing. अब मुझे नहीं पता है आप इसको पॉजिटिव मानते हो, मुझे नहीं पता है आप इसको नेगेटिव में लेते हो, सब आपका पर्सनल चॉइस है, बट अल्टीमेटली यहाँ पर सबका एंड गोल यही होता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं सिलेबस के बारे में। सिलेबस में मैंने तो आपको बता दिए इसके सब्जेक्ट्स ये हैं, इसके सब्जेक्ट्स वो हैं, बट एक चीज़ आपको बता दूं, 70% सिलेबस सारी ब्रांचेस का सेम है। <laughs> ओके, सेवेंटी परसेंटेज सिलेबस क्या होता है? सेवेंटी परसेंट सिलेबस सारे ब्रांचेस का सेम है, ओके। जितना भी ब्रांचेस मैंने बताया, एआई बताया, मशीन लर्निंग बताया, सारे ब्रांचेस का सेवेंटी परसेंट सिलेबस यहाँ पे सेम है, ओके। तो इसका मतलब आप मास्टर तो नहीं बनोगे, ओके। मतलब ऐसा तो नहीं है कि बीटेक आपने किया, आप Artificial Intelligence के एकदम चार साल Artificial Intelligence, ऐसा नहीं होता है। पहला साल कभी भी क्या होता है, फर्स्ट ईयर कॉमन होता है, तो सारे इंजीनियर्स का फर्स्ट ईयर हमेशा कॉमन रहता है, उसमें तो कुछ सोचने का बात है ही नहीं। पहले साल में तो तीन सब्जेक्ट सिर्फ फिजिक्स के होते हैं, ओके। एक होता है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, एक होता है इंजीनियरिंग फिजिक्स, एक होता है बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। तीन सब्जेक्ट तो फिजिक्स के होते हैं। आप Artificial Intelligence लो, मशीन लर्निंग लो, केमिकल इंजीनियरिंग लो, ऑटोमोबाइल लो, सीएस लो, IT लो, कुछ भी लो, तीन सब्जेक्ट तो आपको यही रहते हैं, ओके। तो बेसिकली मेरे कहने का मकसद एंड मेरे कहने का पर्पस शायद से आप समझ गए कि कोई भी कंपनी हो, आपको एंड गोल तो आपका सॉफ्टवेयर में ही होता है। यही इंजीनियरिंग का आ, मतलब ट्रेंड चल रहा है एंड यही रीज़न है आपको हर जगह C S C S C S C S C S मिलता है। बोलो लॉजिक समझा क्या आपको? कम ऑन, लॉजिक समझा क्या? कुछ लोग कमेंट्स भी करें सर ये क्या है, हर जगह सी एस सी एस लगा के बैठे हैं, हर लोग सी एस सी एस के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये सी एस इस वजह से है, हर चीज़ एंड वहीं पे होती है। Okay, कोई भी कहाँ से स्टार्ट करो, चार साल के इंजीनियरिंग में तो आपको वही होता है। हाँ, फिर मास्टर्स करते हो तो तुम्हारा वैल्यू अलग लेवल पे हो जाएगा, बट मास्टर्स बहुत कम लोग करते हैं, मास्टर्स करने की ज़रूरत भी इतनी ज़्यादा तो नहीं पड़ती है, ओके। अच्छा खासा चीज़ें आपका इसी में से हो जाता है, अच्छे खासे पैकेजेस एंड ऑल सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। तो बेसिकली बात करें Electronics and Telecommunication का, पढ़ना है, पढ़ने के लिए ठीक है, जॉब तो कभी नहीं मिलने वाला है इलेक्ट्रॉनिक्स में, ना ही इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। जॉब आपको सॉफ्टवेयर कुछ ना कुछ कोडिंग का ही करना पड़ेगा, ओके। सो बेसिकली सॉफ्टवेयर का ही आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर करना पड़ सकता है इनिशियली, ओके, ठीक है। एग्जाम्पल तौर पे कुछ लोग कहते हैं सर मेटलर्जी, सो मेटलर्जी भी एक ब्रांच है, ओके, सो मेटलर्जी भी एक ब्रांच है, तो वही बात है, आप बाद में सब कुछ चीज़ें शिफ्ट कर सकते हो। कुछ लोग कहते हैं सर हमने देखा था सक्सेसफुल लड़के का बायोग्राफी, उसने यहाँ से स्टार्ट किया था, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया। मैं वही कह रहा हूँ, मास्टर्स करना आपके हाथ में है, बट यहाँ से तो जो एंड गोल निकलता है वो एक ही निकलता है। चलिए अगेन बात करते हैं automobile engineering and mechanical engineering के बारे में। मैकेनिकल इंजीनियरिंग बड़ा डोमेन है, जैसे यहाँ पर Artificial Intelligence बड़ा डोमेन था, मैकेनिकल <coughs> इंजीनियरिंग यहाँ पे बड़ा डोमेन है, okay. So mechanical engineering, mechanical engineering किसके बारे में बात करती है? मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पर बात करती है सारा का सारा आपका जो मैकेनिक्स का काम है। मैकेनिक्स के काम में बहुत सारी चीज़ें आ गई, जैसे पाइप का सिस्टम आ गया है ना, पाइप का सिस्टम आ गया, गैरेज का सिस्टम आ गया, ओके, पाइप का सिस्टम आ गया, इंजन का सिस्टम आ गया, जो भी मैकेनिक्स है आपके आसपास मैकेनिकल इंजीनियरिंग उसके बारे में बात करती है, उसका सब डोमेन हो जाता है यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। ओके, सब डोमेन क्या हो जाता है? सब डोमेन हो जाता है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। ऑटोमोबाइल मतलब सिर्फ और सिर्फ बात करते हैं मूविंग व्हीकल्स के बारे में। ओके, किसके बारे में बात करते हैं? बात करते हैं मूविंग व्हीकल्स के बारे में एंड कंप्लीटली सिर्फ इंजन्स के बारे में। ओके, सो मैकेनिकल में क्या है? मैकेनिकल पूरा का पूरा डोमेन है। ओके, उसमें सारी चीज़ें कवर होती है जो भी मैकेनिकल आपके आसपास हो रहा है। बट ऑटोमोबाइल क्या हो जाता है? ऑटोमोबाइल हो जाता है सब डोमेन। ओके, ठीक है, क्या हो जाता है? सब डोमेन हो जाता है। अब अगर मैं आपको इन दोनों का बात बता दूं, मैंने तीन साल पहले, ओके, आज जैसे मैंने कहा ना इंजीनियरिंग में मुझे बहुत सारे साल हो चुके हैं, आज से मैंने करीबन तीन चार साल पहले <laughs> इंटरव्यू लिया था ऑटोमोबाइल एंड मैकेनिकल इंजीनियर का। ओके, सो मैं आपको दिखा रहा हूँ सबूत के तौर पे, बेचारे मेरे दोस्त हैं <laughs> सो उनको अच्छा नहीं लगेगा उनका मैं ऐसा यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ, बट मैं आपको सच बता रहा हूँ। सो आज से तीन साल पहले पहले मैंने यहाँ पर इंटरव्यू लिया था दोनों का, automobile versus mechanical engineering. Okay, so ये मेरे दोनों दोस्त हैं बचपन के, हम साथ में यहाँ पर बड़े हुए हैं।
तो क्या?
ओके, सो यहाँ पर अगर आप देखो इंटरव्यू मैंने दो हज़ार बीस में, दो साल बेसिकली हो गए इन दोनों को। ओके, दो हज़ार बीस में इनका यहाँ पर इंजीनियरिंग पूरा हुआ है। ठीक है, दो हज़ार बीस में जब इनका पूरा हो रहा था तब मैंने इंटरव्यू लिया था। दो हज़ार बीस में कोई भी जॉब नहीं मिला। ओके, दो हज़ार इक्कीस में कोई भी जॉब नहीं मिला। दो हज़ार बाईस में एक को जॉब मिला है, एक को जॉब अभी मिलेगा कुछ महीनों में। सो मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन सब का जो जॉब का वो है, वो सब चीज़ें यहाँ पर ख़त्म हो चुकी हैं। सो अगर ऑटोमोबाइल एंड मैकेनिकल करते हो तो भी एंड गोल सॉफ्टवेयर ही हो जाता है अनफॉर्चुनेटली। ओके, अनफॉर्चुनेटली। ओके, या फिर या फिर या फिर ऑटोमोबाइल एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग करके आप बाहर चले जाओ, फॉरेन से कुछ कर लो। ओके, बट उसमें फिर क्या करना पड़ता है, उसमें आपको गेट एग्जाम देना पड़ता है and GATE exam is somewhat like IIT J double E. Okay, but ऐसे भी वीडियोस आ रहे हैं कि ऑटोमोबाइल और मैकेनिकल में गेट भी क्रैक कर लिया, एमटेक भी हो गया। ओके, इसको बीटेक कहते हैं, आगे अगर एमटेक भी कर लिया फिर भी कुछ नहीं होता है। ओके, सो ऐसी भी चीज़ें होती हैं। एग्जाम्पल तौर पर एक चैनल है, आपको पता है मेरे इसरो में कुछ समय बीता था, <clears throat> उस दिन मैंने वीडियो में बताया, काफ़ी लोगों को नहीं पता है बट काफ़ी लोगों को पता है इसरो में मेरा एक समय बीता था। तो एक चैनल है जो इसरो से ही है पर्सन, ओके, एक्स इसरो है वो भी। सो एक्स इसरो ये चैनल है, इसके आप इंटरव्यूज देख सकते हो फ्री टाइम में। ओके, सो इसका पूरा मोमेंटम पॉडकास्ट चलते हैं, इसमें भी अगर आप देखोगे मोमेंटम पॉडकास्ट इसका सीरीज रहता है, इसमें सब बड़े बड़े लोग होते हैं। ओके, सब बड़े बड़े लोग, अभी जैसे यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट दो घंटे का इंटरव्यू है, राइट, है ना, Yash Shukla M Tech I I S C I I I I S C Bangalore. Okay, so basically अगर यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी लोगों ने ऐसे भी कहा है कि हमारा तो गेट भी क्रैक हो गया फिर भी ऑटोमोबाइल में कोई जॉब नहीं लगा है। Okay, so basically core branches मानो नहीं मानो उनकी नीड अब यहाँ पर डेड हो चुकी है। ओके, सो बेसिकली यहाँ पर मैं आपको बड़े कनेक्शंस बता रहा हूँ। सो ये तो इसरो से है, राइट, इसको मैं जानता हूँ अच्छे से। ये देखो गेट इन्होंने दिया है। सो बेसिकली फिर वही बात हो जाती है, तो एंड गोल वहीं पे हो जाता है। उसी तरीके से chemical engineering, okay, chemical engineering में भी क्या करना पड़ेगा, केमिकल engineering में आपको पहले चार साल केमिकल engineering करके फिर आपको एमबीए करना पड़ेगा। ओके, सो फिर केमिकल engineering में स्कोप है। अगेन केमिकल इंजीनियर मेरी बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड ने किया है, बहुत ज़्यादा क्लोज, उसका मैं हर साल इंटरव्यू लिया है पिछले दो सालों से। आप पूरा केमिकल engineering के बारे में सीख सकते हो। ओके, सब चीज़ें मैंने उसी से पूछवाई है, तो आप बिंदास समझ सकते हो। बट उसका भी सेम सिचुएशन है, now she is doing MBA. Okay, उसका फैक्ट्री जॉब भी चल रहा है। सो ये इंटरव्यू देखो मैंने दो साल पहले लिया है। ओके, पहले वाला इंटरव्यू दो साल पहले, मतलब एक्चुअली ये तीन साल हो गए हैं। यूट्यूब पे क्या होता है ना, ग्यारह महीने भी हो गए हैं ना, तो वो वो पहले का ही दिखाता है। ओके, मतलब अगर दो साल ग्यारह महीने हुए हैं तो भी वो दो साल दिखाएगा। ये तीन साल पहले का इंटरव्यू है, ये अभी आठ महीना पहले का इंटरव्यू है। ओके, सो आप जर्नी देख सकते हो उसका, पहले as a student chemical engineering में ये कैसे थी, एज अ फिर प्रोफेशनल केमिकल engineering में कैसे था। ओके, सो अगेन वही बात हो जाती है, केमिकल engineering के बाद आपको आ, ये सब चीज़ें करनी पड़ती है। ओके, ये तीसरा इंटरव्यू। <laughs> तो बेसिकली आप देखो मैं कितना मैंने काउंसलिंग यहाँ पर ऑलरेडी अपने चैनल पे करके रखा है। ओके, सो ये इंटरव्यू सर्च करोगे ना RG LECTURES, आपको बहुत सारे इंटरव्यूज मिल जाएंगे मेरे, जो मैंने <coughs> सिर्फ इंजीनियर से लिए हैं, डायरेक्ट उनको बिठा के। Okay, so basically core branches में कहीं ना कहीं नीड थोड़ा सा यहाँ पर कम है। सो केमिकल engineering के बाद एमबीए फाइनली करना पड़ता है। सिविल engineering भी सेम चीज़ है, स्कोप वहाँ पे कोर ब्रांच में जॉब नहीं मिलता है। ठीक है, सो मैंने सारी चीज़ें अपने तरफ से बता दी, Computer Science, computer engineering, IT, तीनों में डिफरेंसेस बता दिए। Artificial Intelligence, Machine Learning, Data Science, cyber security, IoT, इनके बारे में बता दिया। यहाँ से जो मैंने स्टार्ट किया है Electronics and Telecommunication, ये मैंने सेपरेटली इस वजह से लिखा है, स्कोप इनका बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, स्कोप कम है तो फिर दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर किसी भी चीज़ में स्कोप कम होता है, ओके, यही सब पाँच छः ब्रांचेस की वजह से engineering का नाम खराब है, नहीं तो engineering अच्छी है। अगर स्कोप कम है तो दो चीज़ें कर सकते हो, मास्टर्स आईआईटी से कर सकते हो, पहला ऑप्शन। ओके, मास्टर्स आईआईटी से कर सकते हो, पहला ऑप्शन। अगर आईआईटी से मास्टर्स करना है तो बीटेक के बाद एक एग्जाम होता है जिसका नाम है गेट एग्जाम। ओके, क्या नाम होता है उस एग्जाम का? उस एग्जाम का नाम होता है गेट एग्जाम। ओके, बीटेक नहीं बोलते हैं इसको, बीई बोलते हैं, sorry. <laughs> Okay, so bachelors of engineering, BTech मतलब आईआईटी से हो गया। सो यहाँ पर हो जाता है गेट एग्जाम। गेट एग्जाम से आप आईआईटी के अंदर घुस के वहां से एमटेक कर सकते हो। But again GATE IIT JEE से दस गुना ज़्यादा ऊपर लेवल पे रहता है। सो पहली पहली चीज़ ये हो जाती है। ओके, तो जो भी सब्जेक्ट, जो भी ब्रांच आपको लेना है, एग्जाम्पल तौर पे लग रहा है कि नहीं सर ऐसा कैसा कोडिंग करूँ, मुझे नहीं अच्छा लगता है सॉफ्टवेयर, ठीक है, it's fine, हर इंसान थोड़े सॉफ्टवेयर के लिए बना है। तो फिर क्या करना पड़ सकता है, ग्रेजुएशन करके गेट का तैयारी अभी से चालू करके <clears throat> एमटेक आईआईटी से कर दो। ओके, तो ऑब्वियस सी बात है कहीं बेहतर जगह पे रहोगे, फर्स्ट ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन हो जाता है <clears throat> बीई करके सीधा यहाँ पे जीआरई एग्जाम देके फॉरेन स्कॉलरशिप के लिए जा सकते हो। तो मेरे कई दोस्त फॉरेन गए हैं जीआरई एग्जाम देके, मेरे कई दोस्त गेट क्रैक हुआ है, अभी आईआईटी में घुसेंगे। तो बेसिकली ये लॉजिक लग जाता है जहाँ पे स्कोप कम है, बट वही बात है यहाँ पर फाइनेंस बहुत ज़्यादा लग जाता है। ओके, यहाँ पर देखें तो फाइनेंस का बैंड बच जाता है पूरा एक आम इंसान के लिए, और अगर ऊपर वाले सिचुएशन में देखें तो फिर पढ़ाई एक्सट्रीम लेवल की हो जाती है। पर बट आजकल इंडिया अमीर हो रहा है, पता है क्या? <laughs> मैंने डॉक्यूमेंट्स के वीडियो में बोला है हर एक को इनकम सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। मेरा इंटेंशन था कि लोगों को स्कॉलरशिप चाहिए। एक दो जन का मैसेज आया, बोला सर स्कॉलरशिप वॉलरशिप नहीं चाहिए, इनकम आठ लाख नहीं अस्सी लाख के ऊपर है हमारा, तो बनाने जाऊं क्या, पुज नहीं रहा है एकदम। मतलब ऐसा मैं सोच रहा था कि अरे <laughs> ऐसे भी लोग हैं। <laughs> मैंने बोला तुझे चाहिए मिल सकती है, भले तेरा इनकम एट्टी लैक्स का है, तुझे चाहिए? अरे नहीं सर नहीं चाहिए मुझे स्कॉलरशिप। ओके, सो फिर मैं बोला अरे <laughs> ऐसे लोग भी हैं। ओके चलिए, सो इसी तरीके से यहाँ पर मेरा पूरा का पूरा सेशन एंड समराइजेशन समाप्त होता है। कंक्लूड करते हैं, Computer Science का मतलब सिर्फ सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर इंजीनियरिंग का मतलब software plus hardware, information technology CS के बराबर ही है, हार्डवेयर का पार्ट कुछ नहीं है, इंफॉर्मेशन रिलेटेड पार्ट ज़्यादा है, जैसे डेटाबेस हुआ, वेब टेक्नोलॉजी हुआ प्लस सॉफ्टवेयर। Artificial Intelligence पूरा कोडिंग रिलेटेड है, मैथ्स बहुत ज़्यादा चाहिए इसके लिए, मैथ्स का पावर आपका स्ट्रांग होना, मतलब स्ट्रांग नहीं है तो हो जाएगा, टेंशन की बात नहीं है। एआई एक ब्रांच है जिसके अंदर लाया करता है मशीन लर्निंग। डेटा साइंस एक अलग ही साइंस है जिसका अभी के टाइम पे बहुत ट्रेंड है, क्योंकि डेटा डेटा हर जगह वही प्रॉब्लम है, डेटा को मैनेज करने आना चाहिए। डेटा साइंस वाले बंदों को आज के ज़माने में साइंटिस्ट कहा जाता है। साइबर सिक्योरिटी एक अलग ब्रांच है <coughs> जिसका सिक्योरिटी से डील करती है, ऊपर वाली ब्रांचेस से उसका कोई वास्ता नहीं। आईओटी थोड़ा सा अलग ब्रांच है, मेरे किसी स्टूडेंट ने नहीं लिया है, मैं बात करना प्रेफर नहीं करूंगा। Electronics and telecommunication is nice, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ना अच्छा लगता है, इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ना नहीं अच्छा लगता है तो भी ठीक है, सॉरी uh, पढ़ना नहीं अच्छा लगता तो कोई मतलब नहीं है, बट अल्टीमेटली यहाँ पे सॉफ्टवेयर में गोल होता है। ऑटोमोबाइल मैकेनिकल का बात करें, कोर जॉब्स इंडिया में लॉस हो चुकी हैं, खत्म है क्योंकि प्रोडक्शन इंडिया में बंद है। Electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering same situation. Chemical फिर भी थोड़ा बेहतर है, आप एमबीए करके मास्टर्स करके अच्छे लेवल पे आ सकते हो, और एमबीए तो हर एक के लिए वैलिड है। ओके, बाय द वे अगर आपको बता दूं एमबीए तो हर चीज़ के लिए वैलिड है, बट यहाँ पर मैंने जो भी इस वीडियो में बताया है आपको, जो भी इस लाइव क्लास में बताया है, सब मैंने बताया है कि ग्रेजुएशन तक पढ़ाई अगर स्टॉप करनी है तो, क्योंकि चार साल पहले ही बहुत होते हैं, तो एमबीए और मैं फर्दर पीजी वीजी पे नहीं लेके जा रहा हूँ। चलिए, so that was all for this video. I hope आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन uh, मिल गई होगी। Telegram group पे ज्वाइन हो जाइए, जिनको डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड कुछ भी डाउट है Whatsapp करो। ओके, रिप्लाई आपको Whatsapp पे ही मिलेगा, यहाँ पर मैं नंबर दे दे रहा हूँ। कॉल करोगे तो टाइमिंग मैच नहीं होती है, Whatsapp करो, बहुत ज़्यादा बेहतर है। अब नेक्स्ट वीडियोस हमारी रहेंगी इंजीनियरिंग सिलेबस एंड इंजीनियरिंग के अंदर अंदर हम देखेंगे सिलेबस क्या क्या है एंड ऑल सब चीज़ें, ठीक है। चलिए, सो एक दो कमेंट रीड करते हैं क्योंकि मेरा तीन बजे का नून पे क्लास है MHTCET two thousand twenty three and four. चलो Bye Nobita, thank you, bye Tejas, bye Vaishali. चलिए सर, न्यू ब्रांचेस तो गवर्नमेंट कॉलेजेस में नहीं है ना, बट आ सकती है ना कभी भी, राइट? बोल थोड़ी सकते हैं। या मैंने तो जनरल बताया ना, अभी वो सबको, सबका पर्सनल डिसीजन है किसमें किसको कैसा लेना है, राइट? चलिए एआई वालों को सीएस से ही जॉब मिलता है क्या? जॉब सबको वहीं से मिलेगा, क्योंकि मैंने बताया सत्तर प्रतिशत सिलेबस सेम है, तो आप ऐसा मास्टर नहीं बन जाओगे Artificial Intelligence के, राइट? चलिए robotics branch, robotics somewhat somewhat AI के अंदर लाई करेगा, राइट? तो जो लॉजिक मैंने एआई के लिए बताया सारे रोबोटिक्स के लिए भी ठीक हैं। चलिए सर, एरोप्लेन में कुछ होता है क्या? सीईटी से नहीं अथर्वा, एरोप्लेन के लिए आपको अलग एग्जाम देना पड़ता है, not MHTCET, ठीक है। चलिए sir, nowadays data science is trending but after two three years, Shobhana का क्वेश्चन है, data science, computer science, IT, ये सब पचास पचास साल चलने वाले हैं, और डेटा साइंस अभी पैदा हुआ है तो पचास साठ साल ट्रेंड में रहेगा। सब चीज़ें डेटा ही है ना। इंस्टाग्राम पे यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं, स्नैपचैट पे लोग बढ़ते जा रहे हैं, राइट? दुनिया में पॉपुलेशन बढ़ते ही जा रहा है <laughs> तो यूजर्स बढ़ते ही जा रहे हैं, इंटरनेट पे दुनिया आती जा रही है। पहले जिन गाँव में मोबाइल्स नहीं था अभी वो भी यहाँ पर आते जा रहे हैं, राइट? चलिए बीएससी सीएस का क्या सीन है? देखो बीएससी में ज़्यादा स्कोप नहीं है, बीएससी सीएस बीएससी IT में स्कोप है, बट ग्रेजुएशन करके स्टॉप नहीं कर सकते हो। एमएससी तगड़ी जगह से करोगे तो सही है, अदरवाइज नहीं। इंटीग्रेटेड बीटेक एमटेक, इंटीग्रेटेड के बारे में मैं क्या ही कहूँ, ऑब्वियसली प्रॉस कॉन्स रहते हैं, बट बेसिक प्रिंसिपल तो यही लगेगा। चलिए aeronautical engineering, land aerospace engineering, Deshmukh, ये सब चीज़ों के बारे में मैं इतना ज़्यादा नहीं बताऊंगा। जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दिया है एक्सपीरियंस बेस्ड दिया है, जो मेरे तीन साल के स्टूडेंट्स ने पिछले लिया है, ओके, उनसे बात करते करते मैंने बताया है, तो उस ब्रांच में अनफॉर्चुनेटली स्टूडेंट्स नहीं है। सर बीटेक के बाद एमटेक भी करना पड़ता है क्या? देखो अगर आप ज़िंदगी में खुश हो, ओके, ज़िंदगी में खुश हो, बीस तीस चालीस लाख तक चल रहा है तो ठीक है, बट यूजुअली जब engineering में घुसते हैं लोग तो उनको पैशन जग जाता है, उनको देश छोड़ने की नौबत आ जाती है, अपना देश पसंद ही नहीं आता है, तो इस वजह से engineering करके लोग देश छोड़ के चले जाते हैं बाहर से एमटेक करने। एमटेक कोई इंडिया में नहीं करता है, ये बात बता दूं। <laughs> ओके, जो पीजी है ना engineering का, इंडिया में कोई भी करना प्रेफर नहीं करता है, क्योंकि आप चाहे इंडिया में पीजी करो चाहे इंडिया में ग्रेजुएशन करो, वैल्यू सेम है। अगर आप बाहर से एमटेक करके आते हो तो ही चलता है। ओके, सो बेसिकली ट्रेंड यही है, इंडिया में एमटेक कोई नहीं करता है, सब जीआरई दे के बाहर जाते हैं। चलिए सर, तो ब्रांच ओवर कॉलेज ना, यस अर्जुन का सवाल है, ब्रांच पहले डिसाइड करें कॉलेज पहले डिसाइड करें? ब्रांच पहले डिसाइड करो। ओके, समझो तुम्हें कॉलेज मिल गया, लास्ट ईयर मेरे एक स्टूडेंट को सीओईपी में बहुत अच्छा ब्रांच मिल रहा था और सीओईपी में बहुत बुरा ब्रांच मिल रहा था, मैंने उसको नहीं लेने दिया <laughs> एंड अभी वो खुश है। ओके ठीक है, बहुत ज़्यादा खुश है वो। चलिए नेक्स्ट वीडियो कब आएगा? दोपहर में डेली आ तो जाता है। चलिए okay sir can I take A I for long term because I want to do mass होता है कुछ भी ओके पैकेज तो आपके ऊपर है, आप कितना ग्रैब कर सकते हो। मैं एग्जांपल तौर पे एक रियल लाइफ एग्जांपल देता हूँ एंड then आज के लेक्चर को <clears throat> समाप्त अनफॉर्चुनेटली करना पड़ेगा। मैं मिलता रहूँगा और Telegram group प्लीज़ ज्वाइन करो। मैं काफ़ी सारी चीज़ें ऑडियोज़ में समझाता हूँ ओके देखो काफ़ी सारी चीज़ें आपको मेरी ऑडियो में समझेंगी क्योंकि वीडियो में हर छोटी बात के ऊपर वीडियो नहीं बन सकती है राइट है ना? तो मैं ऐसा ऑडियो में ही अभी जैसे engineering स्कैम लास्ट ईयर हुआ था, बहुत लोगों ने ड्रॉप लिया है इसकी वजह से ओके तो ऑडियोज़ में ही मैं मोस्ट ऑफ द चीज़ें कवर करता हूँ कि हर छोटी चीज़ के लिए वीडियो नहीं बन सकती है एंड डाउट्स आपके <clears throat> बहुत ज़्यादा है तो मैं समझ सकता हूँ, आप Telegram group में आ जाओ। अभी थोड़ा सा मैं आपको लिंक्डइन का दिखाता हूँ okay oh shit LinkedIn sign in नहीं है मेरा। अच्छा रुक जाओ। <laughs> तुम लोग मेरा ईमेल आईडी नहीं चोरी कर दो, इस वजह से मैं यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रीन को क्रॉप कर देता हूँ ओके चलो। <laughs> है ना, देखना पड़ता है भाई। <laughs> चलिए, नहीं तो मेल्स आना शुरू हो जाएँगे उधर भी। चलिए सो बेसिकली यहाँ पर ये मैंने लिंक्डइन खोला है ओके लिंक्डइन अगर आप मेरा देखोगे सो यहाँ पर मैं थोड़ा सा मेरी फ्रेंड के बारे में आपको दिखाता हूँ। सो मेरी फ्रेंड का अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो हम साथ में पढ़े हैं राइट हम साथ में पढ़े हैं। सो बेसिकली अगर आप इसके बारे में देखोगे तो इसका जो पहला पहला जॉब है, अभी अभी रिसेंट में मैंने वीडियो बनाई थी engineering में कॉलेज का क्या वैल्यू है राइट engineering कॉलेज वैल्यू के मैंने ऊपर वीडियो बनाई थी। सो बेसिकली अगर आप यहाँ पे देखो तो उसका पहला जो जॉब है वो नॉर्मल जॉब है राइट एक्सचेंजर में जॉब है ओके एक्सचेंचर और एक्सचेंचर कैसे होती है? एक्सचेंचर ट्रक में सामान कैसे उठाते हैं वैसे लोगों को हायर करती है ओके <laughs> एक्सचेंचर का अगर आप नाम देखोगे जॉब देती है बहुत ज़्यादा, मतलब इंडिया के रोजगार एक्सचेंचर, विप्रो, इन लोगों की वजह से चल रहे हैं, बट ट्रक में कैसा सामान उठाते हैं वैसे यहाँ पर ये उठाती है। तो एक्सचेंचर में वो कर रही थी ओके उसको पीस ऑफ माइंड नहीं मिल रहा था, ठीक है, उसको पीस ऑफ माइंड नहीं मिल रहा था। अच्छे कॉलेज से, हाँ विवेकानंद से किया है, सब सॉर्टेड है, इलेवन ट्वेल्थ साथ में था ओके एक्सेंचर में थी वो, पीस ऑफ माइंड नहीं मिला था उसको। Then उसने खुद से कुछ कोर्स किया, छः महीने का, आठ महीने का ओके खुद से कोर्स, क्योंकि सीखना तो आपको पड़ेगा ही, engineering तो लाइफ टाइम लर्नर है राइट ऑब्वियसली अभी तो हर चीज़ हर चीज़ लाइफ टाइम लर्नर है। आठ महीने का खुद कोर्स किया, then अभी उसको बेंगलुरु में मस्त कड़क एकदम ड्रीम जॉब मिला है ओके सो बेसिकली वो स्विच तो चलता ही रहता है ओके स्विच हमेशा चलता रहता है ओके स्विच में कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं आता है। एग्जाम्पल तौर पे ये मेरे सर हैं ओके <laughs> ओके मेरे सर हैं, मेरे बहुत ज़्यादा सीनियर हैं ओके तो आओ थोड़ा इनका डिग्रीज यहाँ पर देखते हैं। सो इनकी डिग्रीज अगर आप देखोगे तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अगर आप ध्यान से देखोगे बैचलर ऑफ engineering किया है इलेक्ट्रिकल Electronics and Communication में ओके क्या किया है सर ने, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में कम्युनिकेशन engineering किया है, तो ये इनका ग्रेजुएशन हो गया राइट। ग्रेजुएशन तो ठीक है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इस सब में कर दिया है। ध्यान से देखो बाद में क्या किया है, कम ऑन, बाद में क्या किया है, सो बाद में आई I am से मैनेजमेंट का कोर्स कर दिया है ओके बाद में क्या किया है, बाद में मैनेजमेंट मैनेजमेंट से आई आई I am से मैनेजमेंट का कोर्स कर दिया है। सो अभी अगर आप देखोगे इनके एक्सपीरियंसेस डर जाओगे देख के।
ओके, एक्सपीरियंस देख के ही डर जाओगे। ओके, सो पहले किसी कंपनी में इंटर्न हनीवेल में, फिर इन्फोसिस में सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ओके, फिर इक्विटी रिसर्च एसोसिएटेड 2010 में, ओके, फिर सारेगामा, फिर मेड्रोटॉनिक, फिर बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप, ओके, उसके बाद यहाँ पर हीरो में जो मेन काम था इनका, हीरो को पूरा एशिया में जो ग्रोथ चाहिए थी, ओके, जब हीरो एक्सपांड हो रहा था, आपको नहीं पता हो, सो हीरो होंडा पहले एक थी, राइट, फिर हीरो अलग हुआ, होंडा अलग हुआ, तो जब हीरो को पूरा एक्सपांड होना था तो पूरा एक्सपांशन का काम इन्होंने किया है। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पर डायरेक्टर थे ओयो में, ओयो को जब एक्सपांशन चाहिए था साउथ ईस्ट एशिया में, ओके, सो पूरा एक्सपांशन इन्होंने किया, फिर वहाँ पे एक्सपांशन हो गया, then Middle East and Japan में ओयो को ये लेके गए थे। ओके, एंड फाइनली नून अकेडमी पे जब इंडिया में नून आया था तो इन्होंने सब कुछ मैनेज किया है। ओके, सो बेसिकली अगर आप देखोगे स्टार्टिंग कहाँ से है, स्टार्टिंग है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से। ओके, बट एंड गोल देखोगे, एंड गोल यहाँ पर इतना ज़्यादा आगे है। ओके, सो बेसिकली ये लॉजिक हो जाता है, स्टार्ट आप कहीं से भी करो, आपका ग्रोथ तो बाद में जो चीज़ें करते हो मेजॉरिटी फैक्टर्स तो वहाँ से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। चलिए, सो बातें ख़त्म नहीं होंगी, राइट, डाउट्स चलते रहेंगे, है ना, और जिनको भी Whatsapp पे मैसेज करना है कर दो, रिप्लाई टीम दे रही है। ओके, सो Whatsapp वेब अगर मैं आपको दिखा दूँ, <laughs> मैं ज़्यादा ही ओपन अप हो रहा हूँ मुझे लगता है <laughs> इतना Whatsapp तो नहीं खोलना चाहिए सबके सामने, <laughs> ज़्यादा ही ओपन अप हो रहा हूँ, बट एक बार देख लेते हैं। ओके, सो अगर आप देख लो तो यहाँ पर रिप्लाई देने का काम चालू है। ओके, मैंने पीसी में एक्सेस दे दिया है काफ़ी लोगों को। तो बेसिकली आप देखोगे यहाँ पर, अच्छा पीसी में नहीं दिखाता है, जाने दो। सो बेसिकली यहाँ पर 1300 प्लस मैसेजेस हैं जिनको रिप्लाई देना चालू है। ओके, सो एक एक दिन में आपको यहाँ से रिप्लाई मिल जाएगा। देखो इतने सारे नंबर्स को रिप्लाई मिला है। ओके, ये देखो इन सबको रिप्लाई यहाँ पे मिल गया है। सो जिनको भी कुछ भी क्वेरी है Whatsapp पे ड्रॉप कर दो। ओके, यहाँ Telegram Group में भी ज्वाइन होके रह जाओ। चलिए, so that was all for the day. Take care, good bye, all the best. खत्म करते हैं आज के engineering counselling session day number five को यहीं पे। चलो bye Gaurav, bye king gamer, bye Yash, bye इंटरस्टेनिक, bye Kamalnath, bye Yash, bye everyone. चलो सो मिलते रहेंगे फिर Telegram Group में एक बार ज्वाइन होके रह जाइए। डेली तीन बजे या चार बजे के रेंज में एक वीडियो आपको दिखती है। चलो wish you the best for your vacations and engineering. चलो good bye, have a nice day, tata.